हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिन भाइयों का एप्लीकेशन अब जाके एक्सेप्ट हो चुका है तो उनके मन में एक सवाल ज़रूर उठता है कि हमारा जो एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो चुका है, एप्लीकेशन एक्सेप्ट होने के बाद क्या हमारा एप्लीकेशन दोबारा रिजेक्ट हो सकता है, या फिर हमें आईडी पासवर्ड कब मिलेगा, अगर आईडी पासवर्ड मिलता है तो कितने दिन में मिलेगा और मिलने के बाद वो कब एक्टिवेट होता है, हम कैसे उसमें लॉगिन करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप सबसे अनुरोध है कि कृपया करके आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए यार, और हाँ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रही है, क्योंकि ऐसे ही बहुत सारी वीडियो आपको इस चैनल पे मिलती रहती है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जैसे कि मैंने एप्लीकेशन नंबर डाल के स्टेटस चेक किया है, तो यहाँ इनका देखिए application your application has been accepted and account creation in process, ठीक है। तो दोस्तों इनका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो चुका है, अब इनके जो अकाउंट है वो क्रिएट किया जा रहा है। तो अकाउंट जैसे कि मान लीजिए आपका एप्लीकेशन आज एक्सेप्ट हुआ है, तो एप्लीकेशन आज एक्सेप्ट होने के बाद करीब 4 से 5 दिन के बाद या एक हफ्ता या 10 दिन के बाद आपका यहीं पे ही लिखा जाता है your account has been created, और यहाँ पे आपकी CSC ID और डीजीमेल आईडी शो करने लग जाती है करीब एक हफ्ता या 10 दिन के बाद। जब आपका आईडी और डीजीमेल आईडी यहाँ पे शो करने लग जाएगी फ्रेंड्स, तो उसके बाद दोस्तों जो आपका मेल है, जो मेल आपने REGISTRATION करते समय दिया था, उसी मेल पे एक डिजी मेल भेजा जा-, जाता है जिसके अंदर आपका CSC का आईडी और पासवर्ड रहता है। हालांकि मैं आपको बता दूं, जब आप अपना स्टेटस शो करें, चेक करेंगे तो आपको जो CSC id यहाँ पे दिखेगी उसको तुरंत ही लिख के रख लेना, ठीक है, क्योंकि CSC का साइट का कोई भरोसा नहीं है। कभी-कभी यहाँ पे क्या होता है स्टेटस नहीं दिखाता है, जैसे पहले प्रॉब्लम आ गई थी, ठीक है। तो जैसे दोस्तों आपका CSC id शो करता है आप लिख लीजिएगा, और जब आपको डिजीमेल आईडी मिल जाए तो डिजीमेल आईडी में ही आपका पासवर्ड रहता है, डिजीमेल का पासवर्ड। तो दोस्तों आपको बता दूं जो आपका डिजीमेल का पासवर्ड होता है वही आपका CSC का पासवर्ड होता है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भी आप आपको आईडी और पासवर्ड मिल जाता है, अपना डिजीमेल में लॉगिन करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को देखा है मैंने कि उनका आईडी पासवर्ड ही डिजीमेल में रिसीव नहीं हुआ होता है। तो दोस्तों आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप 1 से 2 दिन वेट करेंगे तो आपको वो डिजीमेल वाला जो CSC id का पासवर्ड और आईडी आपको वहाँ मिल जाएगा इनबॉक्स के अंदर। तो थोड़ा सा 1-2 दिन आपको और वेट करना पड़ेगा। हालांकि पहले ऐसा नहीं था, पहले था कि आपको हैंड टू हैंड मिल जाता था, लेकिन अभी इसमें 1-2 दिन वर्क टाइम लगता है। तो कोई नहीं, हम आप वेट कर लें, आप वेट नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, आपके पास आईडी पासवर्ड पहले से ही मौजूद होता है। जैसे कि आपका मैंने बताया कि CSC id आपका यहाँ मिल जाता है, आपको CSC id लिख लेना है, आपका 12 डिजिट का CSC id होता है, और जो आपका डिजीमेल में पासवर्ड मिलता है वही आपका CSC id का भी पासवर्ड होता है, सेम टू सेम होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आप इसमें लॉगिन कैसे करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों लॉगिन करने के लिए आपको अपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है डिजिटल सेवा पोर्टल, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ डिजिटल डिजिटल सेवा पोर्टल पे आपको इसे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज खुल के आएगा, अभी आपको बता देता हूँ। और आपको अपना पासवर्ड भी वहीं पे रख लेना है। जब भी आप अपना पासवर्ड रीसेट करना चाहें या बता दूंगा आपको कैसे अपना आपको आईडी और पासवर्ड को रीसेट भी कर सकते हैं। सॉरी, आप आईडी नहीं रीसेट कर सकते, ओनली पासवर्ड ही रीसेट कर पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों जब भी आप अपने वहाँ पे डिजिटल सेवा पोर्टल गूगल पे लिखेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है लॉगिन, ठीक है। तो इससे आप यहाँ पे दोस्तों लॉगिन कर देंगे। तो लॉगिन करने के बाद क्या है दोस्तों, ये आपके सामने एक यूज़र नेम और पासवर्ड मांगेगा। तो ठीक है, आपको वहाँ पे अपना यूज़र नेम में अपना CSC ID का CSC ID डाल देनी है जो कि बारह डिजिट का होता है, और उसके बगल में पासवर्ड होता है जो कि आपका पासवर्ड डिजी मेल में रिसीव हुआ है, वही पासवर्ड आप वहाँ पे डाल देंगे। डालने के बाद दोस्तों आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होने लग जाएगा और आपका DG mail sorry CSC ID का पोर्टल खुल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों कुछ लोगों का क्या है कि अभी भी जैसे कि मान लीजिए आज ही आपको डिजी मेल रिसीव हुआ है और आप तुरंत ही अपना पासवर्ड और CSC ID डाल के डिजिटल सेवा पोर्टल पर लॉगिन करते हैं, लेकिन लॉगिन करने के बाद वहाँ पे क्या एरर आता है, इनकरेक्ट यूज़र नेम और पासवर्ड। तो दोस्तों इसमें आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये प्रॉब्लम ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाती है। अब बात कर लेते हैं प्रॉब्लम आती क्यों है। तो आपको जैसे कि मान लीजिए कि आपका जो डिजिटल पोर्टल सेवा है ये आपका एक अलग पोर्टल है और आपका CSC का जो पोर्टल है वो अलग पोर्टल है। तो वहाँ से आईडी आपका क्रिएट होता है, लेकिन वो आईडी आपके डिजिटल सेवा पोर्टल में अपडेट नहीं होता तब तक जब तक आपको यही एरर आएगा your user name in incorrect या पासवर्ड इनकरेक्ट, ठीक है। जैसे कि अभी कुछ दिन से पहले आप देख पा रहे होंगे कि जो लोग नए टीसी REGISTRATION कर रहे हैं तो उनको भी TC product certificate is not valid का एरर आता है। तो ऐसे ही जो है वहाँ का डाटा अपडेट नहीं होता जब तक जब तक वहाँ पे आप वो REGISTRATION नहीं कर सकते CSC में। वैसे ही जब तक आप CSC डाटा डिजिटल सेवा पोर्टल में अपडेट नहीं किया जाता जब तक आप इसमें लॉगिन नहीं कर सकते हैं। तो जब तक आपका दो से मिनिमम दोस्तों ये जो है चार दिन लगता है, बहत्तर घंटे के अंदर अंदर आपका आईडी और पासवर्ड इस पर अपडेट कर दिया जाता है। और आप जब लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपके सामने पहले सबसे पहले एक सर्वे पेज खुल के आएगा। वहाँ पे आपको अपना पूरा घर का जो एड्रेस है, आपका आधार कार्ड में जैसा एड्रेस है, जो आपने CSC REGISTRATION करते समय जो एड्रेस डाला था वो एड्रेस आपको फिल करना है, सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने एक सर्वे फॉर्म खुल के आ जाएगा जिसमें कुछ इन्फॉर्मेशन पूछी जाती है आपसे, तो आपको वो बताना होगा। बताने के बाद दोस्तों आपको उसे सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ से आप पूरा काम कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अगर आप अपना इसमें आईडी और पासवर्ड रीसेट करना चाहते हैं तो क्या करेंगे। जैसे मान लीजिए आपको अपना CSC ID का पासवर्ड रीसेट करना है, तो CSC ID का पासवर्ड रीसेट करने के लिए फ्रेंड्स आपके पास एक फिंगरप्रिंट डिवाइस होनी चाहिए, ठीक है। अब आपको register dot C S C dot G O V dot in पर आ जाना है। यहाँ पे आपको माई अकाउंट पे क्लिक कर लेना है। माई अकाउंट पे जैसे फ्रेंड्स क्लिक करेंगे आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जैसे अभी हमारे सामने ओपन होगा थोड़ी देर में। देखिए दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होता है। यहाँ पे आपको अपना बारह डिजिट का जो CSC ID आपको मिला है वो डाल देनी है। यहाँ पे आपके पास फिंगरप्रिंट डिवाइस आपको सबसे पहले अपने लैपटॉप में कनेक्ट करके रख लेना है या कंप्यूटर जो भी आपका है।
कनेक्ट करके रखेंगे, फिंगरप्रिंट को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपको अपना कैप्चा डाल देना है, यहाँ पे कंफर्म कर देना है कंसेंट को और यहाँ सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स ये आपको ले जाएगा ऑथेंटिकेशन मोड पे, वहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट डिवाइस में आपका फिंगर लगेगा और आपके डैशबोर्ड में ये ले जाएगा। वहाँ से दोस्तों अपना CSC का आई सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से अपना डिजीमेल आईडी का पासवर्ड और CSC ID का पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ मैं आपके इस वीडियो में सारे जो डाउट थे वो मैंने क्लियर कर दिए होंगे। अगर इस अगर कोई भी डाउट आपका छूट जाता है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको पूरी की पूरी सहायता कोशिश करूँगा आपकी सहायता करने की। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।
हम भी हम।